Hello my dear friends friends पृथ्वी पर मनुष्य का शरीर सबसे जटिल संरचना माना जाता है। मनुष्य के शरीर में पांच इंद्रियों की अहम भूमिका होती है। आंख, नाक, कान, त्वचा और जीभ। सबकी अपनी अपनी इम्पोर्टेंस है। किसी भी इंसान को या जीव को जिंदा रहने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है और भोजन का स्वाद हमें अपनी जीभ से पता चलता है। हमारी जीभ में छोटी छोटी करीब आठ से दस हजार पेपिला और स्वाद कलिकाएं मौजूद होती हैं, जो हमें किसी भोजन का स्वाद लेने में हेल्प करती हैं। जीभ का अगला हिस्सा हमें मीठा और नमकीन स्वाद का अनुभव कराता है। जीभ का किनारे का हिस्सा हमें खट्टेपन का एहसास कराता है और जीभ का पिछला हिस्सा हमें कड़वे स्वाद का अनुभव कराता है। तो फ्रेंड्स, बोलने और खाने का स्वाद का अनुभव कराने के अलावा जीभ की कई खासियत है जिसकी तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता। जैसे हमारे शरीर की अन्य मांसपेशियों की तरह हमारी जीभ कभी थकती नहीं है, ना ही उसमें कभी दर्द होता है। लेकिन हाँ, समय के साथ वो मोटी और पतली होती रहती हैं। जीभ हमारे शरीर की सबसे अधिक मजबूत मसल्स होती है। महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों की जीभ ज्यादा लंबी होती है। जैसे जैसे मनुष्य वृद्ध होता जाता है उसकी जीभ की स्वाद कलिकाएं और पेपिला शिथिल पड़ती जाती हैं, जिसकी वजह से उन्हें खाने में स्वाद नहीं आता। तो इसीलिए अक्सर बुजुर्ग हमसे शिकायत करते हैं कि खाने में स्वाद नहीं आ रहा है, घर में खाना अच्छा नहीं बन रहा है। जीभ से हमारे स्वास्थ्य का भी पता चलता है। एक स्वस्थ शरीर की जी जो जीभ होती है वो पिंकिश होती है और जो बीमार शरीर होता है उसका जीभ येलोइश होती है। इसीलिए डॉक्टर के पास जब हम जाते हैं तो वो हमारी जीभ चेक करते हैं। तो माय डियर फ्रेंड्स, आपको वीडियो जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और हाँ, मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।